धर्म आध्याद्म और संस्कृति की नगरी काशी में गंगा के समानांतर विकास की अविरल धारा प्रवाहमान है। परियोजनाओं का लोकारपन हो चुका है। मार्गों के विकास एवं सेतु निर्मान से जुड़ी परियोजनाओं का लोकारपन माननिय प्रधान मंत्री जी द्वारा किया जा रहा है। जिसमें 3510 करोड की लागत से 32 किलो मिटर वारणसी गोरखपुर अनेच उन्तीस राज मार्ग। एक हजार बारह करोड की लागत से 17 किलो मिटर रिंग रोड रखोना राजा तालाब से वाजितपुर हर हुआ मार्ग। 17 करोड की लागत से केंटॉनमेंट से पड़ाव मार्ग तक के चौड़ी करण की परियोजना प्रमुख है। इन परियोजनाओं की लोकारपित होने से अब प्रयाग राज दिल्ली तथा कोलकता के वाहनों को शहर से होकर नहीं गुजरना पड़ेगा। साथ ही साथ कुशी नगर और नैपाल जाने में भी समय एवम इंधन की बचत होगी और यातायाद भी सुगम होगा। गंगा को प्रदूशन मुक्त रखने और घाटों को स्वच रखने के उद्देश्य से जो परियोजनाएं लोकारपित हो रही हैं। उनमें 73 करोड की लागत से राम नगर में 10 MLD शमता की STP एवम सीवर लाइन, 202 करोड की लागत से वरुना नदी के चैनलाइजेशन एवम तटिय विकास कार्य, 18 करोड की लागत से कैथी में मार गंडे एवम संगम घाट का निर्मान तथा गंगा के पांच घाटों का पु 14 करोड की लागत से गोदोलिया दशाश मेध मार्क पर पर पर्याटन विकास कार्य पूर्ण कर लोकारपित किये जा रहे हैं, साथ ही 2 करोड की लागत से शूल तंकेश्वर घाट भी लोकारपित हो रहा है, घाटों के सुंदरी करण एवम निर्मान से दर्शन तथा पर्य 15 करोड की लागत से सर्केट हाउस, टाउन हौल में भूमीगत पार्किंग तथा पार्क के विकास कार्य, 27 करोड की लागत से आठ कुंड, चक्रा तालाप एवम पद्व विभूशन स्वर्गिय गिरिजा देवी सांस्कृतिक परिसर के सौंदर्य करण की परियोजना, लोक अलाकारों को अपनी प्रस्तूती में मदद भी मिलेगी, माननीय प्रधान मंत्री जी की ध्रड इच्छा शक्ती से काशी की सांस्कृतिक पहचान अक्षुड है, और तकनीक का लाब हर वर्क को हासिल हो रहा है, 23 करोड की लागत से शेहनशाहपुर में लोकार्पित हो रहे बायो सीएनजी प्लांट से खाद के साथ ही सीएनजी गैस भी निर्मित हो सकेगी, 10 करोड की लागत से पहड़िया अस्थित, लाल बहादुर शास्त्री, फल सबजी मंडी का उन्नयन, एवं पशुधन क्रिशी प्रशेत्र अराजी लाइं के आधुनिकी करण योजना के ल दोकारपित हो रही परियोजनाओं के तहत, बी एचियू में छात्राओं के लिए 200 डबल सीटिंग रूम होस्टल, राजपूताना ग्राउन में छात्र गतिवीधी केंद्र, धनराजगिरी बॉय्स होस्टल ब्लॉक एवं अधिकारियों तथा ध्यापकों के लिए आवासि परिसर, हर हुआ में विज्यान एवं वानिज्य संकाय भवन का निर्मान प्रमुख है, रेल यात्रियों की सुविधा एवं उनके बहतर खानपान के लिए, वारणसी केंट रेलवे स्टेशन पर देड़ करूर की लागत से एक्जिक्यूटिव लाँच और ग्यारह करूर क की लागत से लोकार पित हो रही, इंडस्ट्रियल इस्टेट चांद पूर माग चौड़ी करन परियोजना से, अब उद्धमी लाभान मित होंगे, काशी को मिल रही सौगातों के लिए, हम अपने सांसद एवं ये शस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के प् झाल